नमस्कार दोस्तो अब ये भी दू मिनेट पेले की सबसे भड़ी खबर इस वक्त आ रही है देश में आज फिर एक ट्रेन हासा हुआ है 36 गड के बकसर में ट्रेन दो हिस्सों में बढ़ गई है जिसे यात्रियों में चीक पुकार मच गई है वही हादसा होने से पैसेंजर भी भड़ग गई ही हादसा डीडीउ पटना रेल खंड पर हुआ है जब मगद एक्सप्रेस का इंजन कुछ कोच के साथ आगे निकल गया और बाकी कोच को पीछे दुस्तो छोड़ गया है जटका लगने पर ट्रेन के दो टुकडों में बटने का पता चला वही हादसा होने से रेलवे भाग में हड़कम मचा हुआ है दोस्तो हादसा इस तल पर रेलवे अधिकारी जी आरपी आरपी पिलिस पहुंच चुकी है फिलाल पुलिस अधिकारी पूरे मामली की जाच कर रहे हैं लेकिन आए दिन रेल हादसे हो रहे हैं जिसके बाद यात्री भी काफी परहसान है और इस समय यात्री काफी ज़्यादा भड़क गये हैं दो महीने से लगातार रेल हादसे हो रहे हैं सबसे ज़्यादा रेल हासे एक महिने के अंदर यूपी की अंदर देखने को मिले हैं जहाँ कई ट्रेने ड्रेल हुई है और मालगाडी भी ड्रेल हुई है इसके लवा जहार खंड के अंदर भी हासा हुआ है, राजिस्तान, मध्य पिर्देश, महाराश्ट के अंदर भी दूस्तो हासा हुआ है, जिसके चलते यात्रियों में भी देहसत मती हुई है, और अभी बड़ी ख़वर सामने आ रही है, जहां दूस्तो एक ट्रेन हासे का सिक अधिकार हो गई है, आलम की यहां सभी यात्री स्रक्षित हैं, फिलाल अधिकारी पूरे मामले की जाच कर रहे हैं, बहुत बड़ी ख़वर